Hello everyone, welcome to UPSC Unstoppables, हमारी architecture की जो series चल रही है, उसमें हमने काफी पार्ट कवर किया, हमने temple architecture को detail में देखा, और हमारे last session में, last episode में हमने cave architecture पे focus किया था आज मैं आपको particularly बुद्धिस तुप के बारे में बताने वाली हूँ, कि बुद्धिस तुप क्या है, उसका architecture, ये किस प्रकार का architecture है, उसके प्रकार भी देखेंगे, तो यहाँ पे आज का पूरा का पूरा session इसी बारे में हो गया देखें, अगर आप mains के questions को check करेंगे, तो वहाँ आपको एक प्रशने नजर आएगा, PYQs में, कि बताइए कि कैसे इस तुप पर मौजूद जो motives हैं, वो यहाँ पर Buddhist ideals को दर्शाते हैं तो आज हमें वही समझना है, इस तुप पर आखिर वो कौन से motives हैं, जो Buddhist ideals, principles और जो भी philosophy है, उसको reflect करते हैं लेकिन आज के इस episode को start करने से पहले, आप सभी के लिए बहुत ही important जानकारी Unacademy के द्वारा साल में सिर्फ एक बार Unacademy Civil Services Championship कराई जाती है और यही Championship यही टेस्ट होने वाला है, 17 December को सुभे 11 बजे बिल्कुल free है इसका enrollment, किसी भी प्रकार का यहाँ पर free नहीं लिया जा रहा है देखे, यहाँ पर लगबग 40 करोड की total scholarship जो है वो distribute होने वाली है अलग-अलग रूप में, के series के रूप में दूसरे एहम जो resources होते हैं, जैसे यहाँ पर आपको देख रहा होगा Macbook है, iPad है, smartphone, tablet, यह कुछ ऐसे संसादन है जिसकी मदद से आप online resources का बहतर इस्तमाल कर सकते हैं वहीं Unacademy के educators के साथ boot camp हो या bureaucrate के साथ एक दिन की मुलाकात यहाँ पर आप ऐसे लोगों से मिलकर अपने जो भी doubts हैं preparation related उनको और बहतर तरह से resolve कर सकते हैं वहीं prelims के test series जो है, वो एक प्रकार से help करती है repression को boost up करने में और यह समझने में भी कि हमारे कौन से ऐसे areas हैं जिन पर हमें थोड़ा और बहतर revision करना है Unacademy Civil Service Championship सभी के लिए है चाहे आप beginner हो, चाहे आप यहाँ पर एक ऐसे stage पर हो कि अब आप revise कर रहे हैं, जो revise कर रहे हैं उनके लिए तो और भी अच्छा है क्योंकि Unacademy Civil Service Championship में चाहे आपके लिए prize बहुत जादा matter ना करें, लेकिन यहाँ जो questions पूछे जाएंगे वो question एक mock test की तरह ही होंगे तो इसमें जो questions होंगे, उससे आपकी practice होगे या आप ये भी कह सकते हों कि एक प्रकार का free mock test है लेकिन सोचिए, mock test में अच्छी performance है आपको अगर बहतरीन prizes भी मिलते हैं, तो कितना ही अच्छा होगा तो Unacademy Civil Service Championship, इसमें जरूर जरूर enroll कीजिए 17 दिसंबर को ये test है, सुभे 11 बजे और यहाँ पे top participants, top यहाँ पे जो aspirants होंगे जो बहुत बहुत बहुतरीन perform करेंगे, उनके लिए बहुतरीन prizes भी है तो इसमें जरूर participate करें, enrollment बिल्कुल free है आप यहाँ पे reference code यूज़ कर सकते हैं, ARTI 1702 इवन इस समय जब आप ये video देख रहे हैं, तो इसके description में आपको इसका link भी मिलेगा अगर आप चाहें, तो just अभी आगे इस video को देखने से पहले उसी link के माध्यम से enroll कर सकते हैं, अगले एक मिनट में और उसके बाद इस video को continue कर सकते हैं PAN Academy Civil Service Championship 17 December को याद रखे, enroll करे अब बढ़ते हैं हम हमारे topic की तरफ, जिसमें हम बात करने वाले हैं आज गुद्धि स्तुप के बारे में आपके इस स्तुप क्या है? इसे क्यों बनाया गया? अब इसे बनाया जा रहा है, तो इसके संग्रक्षन किसने किया है? स्तुप जो है, वो यहाँ पर पहले कैसे दिखते थे और धीरे-धीरे करके उसमें किस प्रकार का evolution हुआ उसे देखेंगे और जो हमारे mains में question आया था, कि स्तुप के उपर जिस प्रकार के motives है, वो कैसे Buddhist ideals को दर्शाते हैं, उस पर भी हमें ध्यान देना है, उस पर भी हमें focus करना है तो आए, discussion स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले तो in general यह जानने की कोशिश करेंगे कि स्तुप क्या है? लेकिन उससे पहले एक छोटी सी कहानी आप यहाँ पर जो फिलहाल screen पर picture देख रहे हैं, यह structure जो है, इसको हम स्तुप कह रहे हैं, यह सांची मध्यप्रदेश में है इसकी कहानी यहीं से चुरू होती है एक बार की बात है, थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा हमें, सांची जाना पड़ेगा हमें तो हम क्या देखते हैं, 1818 में, यहाँ एक major general थे, James Taylor यह Bengal की गुड़ सवार सेना जो है, उसके सेना पती थे अब यह मध्यप्रदेश के जंगलों से गुजर रहे थे, पिंडारीज को capture करने के लिए पिंडारीज वहीं है, जो मराठा आर्मी में पाए जाते थे मराठाज ने इन्हें आर्मी में इसी लिए तैनात किया था ताकि यहाँ पर जो वो plundering activities करते हैं, उसे बंद कर दे लेकिन अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे, तो 1818 के समय तक आते आते पूरा मराठा स्टेट, बिटिशर्स के अंडर सबसीडरी अलाइंस में आ गया था जिसके वज़े से पिंडारीज की नौकरी चली गई और पिंडारीज वापस से plundering activities करने लग गए, उन्हीं पिंडारीज को पकड़ने में यहाँ पर जेम्स टेलर पीछे मध्यप्रदेश के जंगलों से गुजर रहे हैं, और उनके सामने एक बड़ा सा पहाड आता है, जब यहाँ पे थोड़ा और ध्यान से देखा और उस पहाड के और नस्दीब गए, उन्हें ये रेलाइज हुआ कि असल में ये कोई पहाड नहीं है, ये तो किसी प्रकार का माउंड है, जिसके उपर बायलोजिकल ग्रोथ नजर आ रही है, यानि उसके उपर घास उग गई है, उसको घास को समय के साथ हटाया गया, और तब हमें सांची का जो स्टुप है, वो जो स्टुप्चर है, वो नजर आया, कुछ इ 1868 में सांची के स्टुप के पिच्चर फोटो ली गई थी और वो कुछ ऐसा दिखता था, साफी बुरी हालत में है, इसके उपर बायलोजिकल ग्रोथ घास वगईरा भी नजर आ रही है, उसके बाद इसको रिस्टोरेशन का काम स्टार्ट हुआ, 1883 की ये पिच्चर आप यहां पर देख सकते हैं, और फिर 1921 से 25 के बीच आसपास की ग्रोथ जो थी घास वगईरा उसको हटा के ये थोड़ा और क्लियरली विजबल हमें लगने लगा, और आज इसकी प्रेज़न कंडिशन कुछ हैसी है, वैसे तो भारत में बहुत सारे स्टुप पाई जाते हैं, लेकिन सांची का जो स्टुप है, वो एक बहुत अच्छी हालत में हैं, इसी वज़े से स्टुप के उपर चर्चा हम सांची के स्टुप से ही करेंगे, लेकिन आगे के स्लाइट्स में हम यहां पर और भी भारत के अलग-अलग हिस्सों के कुछ important स्टुप देखेंगे, तो और यहां पर स्टुप नंबर थ्री है, यह तो बड़े स्टुप हैं, इसके अलावा आपको कुछ छोटे-छोटे इस प्रकार के स्टुप भी दिखेंगे, अग स्टुप, बुद्ध्य स्टुप, प्रश्न यह उड़ता है कि आखिर स्टुप है क्या, इसकी कहानी प्रवात होती है महापरी निर्वान से, गौतम गुद्ध की मृत्यू, उनकी डेथ, वो महापरी निर्वान कहा गया है, फाइनल ब्लो ओफ, उनकी मृत्यू के बाद, उनका जब प्रिमेशन यहां हुआ, तो उनके शरीर के कुछ अवशेश थे, रेलिक्स, जिने यहां प बात कर रहे हैं, लगभग आप यहां पर six century before common era देखोगे, six hundred before common era की हम बात कर रहे हैं, approximately इसी समय में, यहां इसी दौरान गौतम गुद्ध का जन्म हुआ था और इसी सदी में उनकी मृत्यू भी हुई, तो हम यहां पर क्या देख पाते हैं, हम यहां पर देखताते हैं, क इतने भी बुद्धिजम के पैटरंस थे, बड़े बड़े राजा, जैसे मगद के राजा अजाच्छत्र, उन राजाओं में जगडा शुरू हो गया, यह आखिर गौतम बुद्ध के रेलिक्स किसे मिलेंगे, रेलिक्स एक प्रकार से अस्थियां कह सकते हो आप, एक प्र यहाँ एक भिक्षू थे, द्रोणा नाम के, उन्होंने क्या किया, उन्होंने गौतम बुद्ध के रेलिक्स जो थे, उन रेलिक्स को इस प्रकार से पॉट्स में बाट दिया, सबसे पहले तो सारे रेलिक्स एक पॉट में इकठा किये, इस पॉट में से उन रेलिक्स को आठ राजाओं को दे दिए गए उन आठ राजाओं में मगद के राजा अजाद शत्रो भी शामिल है इन आठ राजाओं ने इन पॉट्स के ऊपर इस प्रकार के माउंड बनवाए और उन्हीं बर्यल माउंड्स को यह प्रकार के बर्यल माउंड्स हो गए इसी इनी बर्यल मा कह सकते हैं तुप कह सकते हैं तो कहानी महापरी निर्वान से शुरू होती है किस तरह से यहाँ पर 8 pots में रिलिक्स को डिस्टिब्यूट किया गया 9th pot वो pot है जिसमें सबसे पहले रिलिक्स को रखा गया था तो total यहाँ पर आपको 9 pots मिलेंगे और शुरू में 9 locations पर ही स्टूप बनाए गये थे यानि इस प्रकार के burial mounds बनाए गये थे यह 9 locations कौन कौन सी है कपल वस्तू, राम ग्राम कुशी नहरा आप देख सकते हैं वैशाली, पावपूरी, राजगिर पिपलावन, विदतपीडा अलकपा unknown location मतलब आज के समय में इनके exact location नहीं पता है लेकिन ये बिहार यूपी वाले area में ही आपको नज़र आएंगे तो यहां स्टूप बनाए गये थे फ्रूरू में 9 स्टूप बनाए गये थे कैसे बनाए गये बीच में आपको यहां पर वो pot मिलेगा जिसमें relics है इसके उपर unburnt bricks इटे रखे गई उसके उपर पकी हुई इटों को cover किया गया और उसके उपर लगाया गया एक plaster और इस प्रकार से ये mound तयार हुआ इसी burial mound को हम स्टूप कह रहे हैं तो शुरू में 9 स्टूप बनाए गये लेकिन यहां पर यह जो 9 स्टूप है अब आप कहेंगे अच्छा ऐसा है तो वो 9 स्टूप जो है जहां होंगे वही पर वही तो यह locations होंगी तो यह unknown कैसे हैं यह locations अब जहां स्टूप पाए जा रहे हैं जैसे यहां पर स्टूप पाए गया तो यह couple वस्टू है तो 9 स्टूप count कर लो मिल जाएंगे 9 की 9 location बट ऐसा नहीं है अक्च्छल में बाद में चलकर जब मगत के उपर मौर्यवंश का साशन आता है तो मौर्यवंश के जो राजा अशोक थे उन्होंने यह सारे के सारे स्टूप खुलवा दिये ओपन करवा दिये और इन पॉट्स को बाहर निकाला इन रेलिक्स को बाहर निकाला यह जो रेलिक्स थे इनको further distribute किया गया और छोटे छोटे हिस्सों में और अशोक के inscription से पता चलता है कि अशोक ने इन स्टूप को ओपन करवा के इन रेलिक्स को बाहर निकालके इने further distribute करके लगबग 84,000 स्टूप बनवाए 84,000 यह नंबर बहुत ही ज्यादा बड़ा है हर स्टूप सांची जितना बड़ा नहीं था आपको तोटे छोटे स्टूप भी देखने को मिलेंगे कुछ स्टूप के नीचे इस प्रकार के पॉट्स थे कुछ के नीचे नहीं थे कुछ यहाँ पर structural स्टूप भी है और कुछ यहाँ पर rockpets स्टूप भी है उन्हें हम आगे देखेंगे लेकिन फिलहाल हम स्टूप क्या है वो तो समझ गए कि वो एक burial mound है और इन्हें क्यों बनाया गया महापरी निर्वान को symbolize करने के लिए यह स्टूप गौतम बुद्ध की मृत्यू का symbol है यानि यह स्टूप महापरी निर्वान को दर्शाते हैं बुद्धिस्ट के लिए यह एक बहुती sacred place है बहुती पवित्र स्थान है बहुत जरूरी है क्योंकि हर architectural element का अपना meaning है अपनी importance है जैसे याद कीजिए temple architecture की वीडियो में class में हमने यहाँ पर temple architecture की हर element को study किया था और उस element की importance को भी हमने समझा था कुछ उसी प्रकार से यहाँ पर भी हम स्टूप के अलग-अलग elements जो है उन्हें समझेंगे तो अब हम यहाँ पर यह स्टूप बनाने वाले हैं हमें एक साफ पन्ने की जरूरत है उस पन्ने के उपर हम यह drawing करेंगे और उसकी मदद से हम सारी तीजों को सीखेंगे चलिए तो शुरुआत करते हैं सबसे बेसिक फाउंडेशन से जिसे हम मेडी गहते हैं यहाँ पर आपको स्टूप जो है उसकी बेसिक फाउंडेशन देखने को मिलेगी मेडी याद रखिए यह हम ऐसे बना रहा हैं मतलब यह डिस्क शेप में है सिलेंड्रिकल शेप में है लेकिन इसकी हाइट बहुत ज्यादा नहीं तो यह मेडी है कहते हैं मेडी के उपर ही पॉट को रखा जाता है और इसके उपर मेडी के उपर आपको इस प्रकार से यह माउंड बनता हुआ दिखेगा और यह जो माउंड है मतलब एक क्योबॉइड शेप में बेसिकिली एक स्ट्रक्चर कुछ ऐसा नजर आता है इसे हम हर्मिका कहते हैं हर्मिका के बिलकुल बीच में से यहां से एक पॉल आपको निकलता दिखेगा इसे हम यश्टी कहते हैं और इस यश्टी के ठीक उपर आपको मिलती है तीन श्ट्रिया कुछ इस प्रकार से यह श्ट्र हैं अम्रेलाज हैं क्योंकि यह लाइन में हैं तो हम इनको कहते हैं श्ट्रियाँ की आवली श्ट्रावली यह है श्ट्रावली जैसे दिपावली दीपों की आवली ऐसे लाइन में लगाना तो ये भी लाइन में है छत्रेया छत्रावली तो ये हमें समझाया तब ये जो स्टुप थे ना ये ओपन थे ये एक बहुती साक्रेड स्ट्रक्चर है इसे आसपास के वातावरंड से अलग कवर करना प्रोटेक्ट करना ज़रूरी था इसी वज़े से इसके चारू तरफ हम क्या देखते हैं कि कैसे यहाँ इस प्रकार से बाउंडरी बना दिए इस प्रकार से कुछ ऐसे और यह जो आप बाउंडरी देख रहे हैं यह जो वाल बनाई गई है इस वाल को हम क्या कह रहे हैं इस वाल को हम कह रहे हैं वेदिका अब एक और चीज़ आप यहाँ पर ध्यान से समझ पा रहे होंगे कि यह जो स्टुप का स्ट्रक्चर है और यह जो वेदिका है इसके बीच में एक ग्याप है यानि एक तरह का पाथ डेवलप हो गया है इस पाथ का इस्तमाल आप कर सकते हैं इस तुप के चारो तरफ परिक्रमा करने के लिए यानि ऐसे गूंदने के लिए तो यह जो पाथ आप देख रहे हो यह जो यहाँ डेवलप हुआ है इसे हम कहेंगे प्रदक्षणा पत अब इंट्रिस्टिंगली यहाँ पर कुछ मेड़ी से होती हुई सीड़ी बना दी गई और सीड़ी बना के हम यहाँ क्या कर रहे हैं जैसे यह हमारा मेड़ी है आप यहाँ पर यह मेड़ी देख सकते हो और यह हमारा यहाँ पर स्थूप है तो आप देख पा रहे हुँगे कि अंड और मेड़ी की जो यहाँ पर एजिस है उसके बीच में भी एक ग्याप है यह भी प्रदक्षणा पत है यहाँ पर आप खड़े हो सकते हैं, यहाँ आप कहोच सकते हैं, सीडियों की साहता से इवन यहाँ पर भी इसी तरह से वेदिका बनाई गई है, फॉस्ट फ्लोर पर तो नीचे वाला यह प्रदक्षना पत, निचला प्रदक्षना पत कहलाता है और यह जो उपर बना है, उपर क्रियेट हुआ है, यह उपरी प्रदक्षना पत है कुछ ऐसा आप देखेंगे, अब यह बाउंडरी तो बना दी, लेकिन इस बाउंडरी के अंदर जाना है अगर हमें, तो हमें एक गेटवे की भी ज़ुरत है तो यहाँ हम क्या करेंगे, यहाँ हम बनाएंगे एक गेटवे इस प्रकार से और यह चारो दिशाओं में होगा चारो दिशाओं से आप यहाँ पर एंटर हो सकते हैं इस गेटवे क्योंकि यह गेटवे बहुत ही सजाया गया है इसी वज़े से हम इसे कह रहे हैं तोरन जैसे दिवाली पर आपने देखा होगा कि हमारा जो इंटरिंस गेट होता है उस पर आमके पत्ते लगाए जाते हैं फूल लगाए जाते हैं उसको तोरन बोलते हैं तो इसको भी हम तोरन कहे रहे हैं क्योंकि यह डेकोरेटवे हैं डेकोरेटवे हैं बहुत डेकोरेशन के साथ है तो कुछ इस प्रकार से ये स्टुप बनाए गया अब आप इसे और बहतर तरह से देख सकते हैं आप यहां मेडी देख पा रहे हो यहां आप मेडी देख सकते हो उसके उपर अंड बनाए गया है अंड के उपर हमें हर्मिका नजर आ रही है छत्रावली नजर आ रही है फिर आप देख रहे हैं कि इस स्टुप के चारो तरफ ऐसे ये वॉल बना दी गई ये जो वॉल है हमारी ये वेडी का है वॉल और मेडी के बीच में ये एक पात यहां डेवलप हो गया है इसे हम प्रदक्षना पत कह रहे हैं यहां पर सीडी भी हमें नजर आ रही है जिसकी मदद से हम यहां पहुत सकते हैं यहां खड़े हो सकते हैं यहां पर भी एक प्रदक्षना पत है जो उपरी प्रदक्षना पत है फिर आप यहां तोरन देख सकते हो ये स्टुप का complete structure है अब आप इनकी importance को थोड़ा समझेंगे यहां आप pot देख सकते हो इसके अंदर उसके उपर अंड बनाए गया है अंड burial mound है उसके बाद उपर हर्मिका है हर्मिका जो है वो actual में उस pot की location को बताती है कि इस हर्मिकार के just नीचे यहां पर कहीं पर वो pot जो है वो मौझूद है उसके उपर यहां आप छत्रावली देख सकते हैं यहां तीन छत्रियां देखी गई है अब आप बहुत ध्यान दीजेगा क्योंकि जैसे मैंने कहा था कि there was one question कि बुद्धिस्ट स्कूप का जो structure है, architecture है, architectural elements है वो कैसे बुद्धिस्ट ideals को दिखाते है तो यहां पर यह जो तीन छत्रियां है यह actual में बुद्धिजम में प्री रत्न को symbolize करती है प्री रत्न मतलब बुद्धिजम में प्री रत्न है बुद्ध, धम्म और संग आपने यह मंत्र सुना होगा बुद्धम, शरणम, गच्छामी धम्म, शरणम, गच्छामी बुद्ध की शरणमें जाते हुए धम्म की शरण में जाते हुए संग की शरण में जाते हुए बुद्धिजम में बुद्ध, धम्म, संग ये तीन शब्द पूरी बुद्धिस फिलोसफी को क्या करते हैं? इनकैपसुलेट करते हैं इन तीनों शब्दों को अगर हम यहाँ पर एलाबरेट करना शुरू कर दे, ओपन करना स्टार्ट कर दे, एक्स्प्लें करना स्टार्ट कर दे तो पूरी बुद्धिस फिलोसफी ओपन हो जाती है यहाँ बुद्ध का मतलब क्या होता है? बुद्ध का मतलब है जो एनलाइटन हो चुका है जिसे ज्यान की प्राप्ति हो गई है धम्म क्या है गौतम बुद्ध की कीचिंग्स हैं संग क्या है गौतम बुद्ध ने यहाँ पर जो संग association स्टार्ट किये थे जिसके अंदर रहने वाले जो लोग हैं वो caste class system follow नहीं करते थे तो ये त्री रतने माने गए हैं और ये तीन चत्रियां इन्ही तीन रतनों को दिखाती है यानि कि बुद्धिस्ट आइडियाज को दिखाती है क्या ये जो स्टुप का structure हमें नजर आ रहा है सांची का स्टुप actual में अशोक नहीं बनवाया है लेकिन क्या अशोक के समय में ये स्टुप पूर्ण रूप से ऐसा बन गया था ऐसा नहीं actual में हर एक element जो यहाँ पर आप screen पे देख रहे हैं ये अलग-अलग समय में बनाए गया है जैसे ये देखिया जब अशोक ने स्टुप बनाया था तो स्टुप सिर्फ ऐसा दिखता था जिसमें सिर्फ एक mound था इसके अलावा कुछ भी नहीं और उसके आगे अशोक का pillar था और यहाँ पर lion capital आपको देखने को मिलेगा तो सिर्फ इतना ही था ये सांची के स्टुप की ही बात हो रही है उसके बाद जब शुंगा का समय आया शुंगास का जब यहाँ पर time आया तो शुंगास के time में आप क्या देख रहे है कुछ और चीज़े add हो रही है कैसी चीज़े add हो रही है यहाँ पर हर्मिका हमें नजर आ रहा है हमें यहाँ पर छत्रावली देखने को मिल रही है इसी के साथ साथ हम वेदिका देख सकते हैं यह जो सीडी है इस सीडी को हम सोपान कहते हैं सोपान तो यहाँ हमें सोपान भी नजर आ रहा है हम निचला प्रदक्षना पत्वी बनता देख रहे हैं उपरी प्रदक्षना पत्वी बनता देख रहे हैं तो शुंगास के समय में इस सेम सांची के स्टुप में ये कुछ developments होई हैं फिर जब हम सात्वाहंस के समय में आते हैं तो साथवाहंस के समय में यहाँ पर यह तोरन add किये गए यानि पहले यह सारे elements नहीं थे सांची का stop एक बार में ऐसा नहीं बना है सांची का जो stop है उसको यहाँ पर अलग-अलग समय में उसमें अलग-अलग elements add हुए है आज सांची का stop ऐसा दिखता है लेकिन इसमें ये elements समय के साथ add हुए है ये भी हमें समझना बहुत जरूरी है तो मौर्य शुंग सात्वाहन के period से गुजरा है सांची का स्तुप और समय के साथ ये elements भी add हुए अब हम जो तोरन पढ़ने वाले हैं जो question है हमारा जो इसका answer हमें चाहिए वो ये है कि जो folk motives सांची के या स्तुप बुद्धिस तुप पर जो दिखते हैं वो बुद्धिस idols दिखाते हैं यानि जो हम तोरन यहां study करने वाले हैं वो तोरन सात्वाहन के समय में बना है और सांची के स्तुप पर लगाया गया है और इसी तोरन के उपर हमें बहुत सारा narrative art देखने को मलता है आईए देखते हैं कैसे लेट सी सम आफ दी एक्जाम्पल्स ये एक और थोड़ा आपको view मिल रहा है सांची के स्तुप का लेकिन मेरे हिसाब से जो भी हमने drawing की उससे आपको एक अच्छी understanding हो गई होगी कि what are the basic elements of स्तुप अब हम तोरन स्टडी करने वाले हैं अब हम यहां तोरन देखने वाले हैं ये जो आप स्तुप देख रहे हो इसका ये जो हिस्सा देख रहे हैं ये तोरन है इसी की मदद से आप अंदर जाते हैं तो तोरन के उपर अब हमें कुछ चीजें देखनी हैं कुछ stories देखनी हैं, कुछ narrative art हमें देखना है जो याद रखिये सात्वहंस के period से है finally, question के answer की तरफ बढ़ते हुए जब हम तोरन को देखते हैं तो तोरन के उपर हमें इस प्रकार की बहुत ही खुबसूरत carvings नजर आती है लेकिन हमारे इंडियन आर्ट की ये खास बात रही है कि हमारा जो इंडिया का आर्ट है वो symbolism को follow करता है वो suggestive nature का आर्ट है मतलब क्या है इसका? इसका मतलब ये हुआ कि देखने पर लगेगा सिर्फ decoration के लिए बनाया है लेकिन असल में हर एक चीज़ जो इंडियन आर्ट में है उसका कुछ meaning है जैसे यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं? यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक महिला है जिसको सोते हुए दिखाय गया है और यहाँ से थोड़ी सी जगा से ये हाथी बना दिया गया ऐसे लग रहा है मानो space थी तो थोड़ा हाथी बना दिया और इसको fill किया जा रहा है यह कैं भरा जा रहा है space को बट ऐसा नहीं है यह पूरा पूरा जो carving है यह महा मायाज ड्रीम है महा माया कौन थी? महा माया जो है वो गौतम बुद की माता जी थी, मदर यहाँ पर स्टोरी बुद्दिजम में यह कहती है जो ओक यहाँ पर है कहानी जो है यहाँ पर वो यह कहती है कि महा माया जो गौतम बुद की मा रही है और father जो थे शुदोधन वो यहाँ पर बहुत लंबे समय से एक बच्चा बच्चे को जन्ग देना चाह रहे थे पर वो ऐसा नहीं कर पा रहे थे एक दिन महामाया को यहाँ सपना आया कि एक सफेद रंग का हाथी उनके वोम में यानि उनके गर्ब में एंटर होता है और अगले ही दिन यहाँ पर पता चलता है that she conceived और उसके बाद गौतम भुद की सिधार्थ का जन्ग भी होता है इसलिए गौतम भुद के बर्थ को वाइट एलिफंट से भी सिम्बोलाइज किया जाता है सिम्बॉलिक है हमारे इंडिया का आर्ट सिम्बॉलिक है देखने में कुछ और लगता है बट असल में उसके पीछे की कहानी कुछ और होती है इसी तरह से आपको बुद्ध स्ट्रक्चर्स पे ऐसी ये महिलाएं भी नजर आएंगी यहाँ पर आप जो ये कार्विंग देख रहे हैं ये शाल भन्जी का है सांची के स्टुपर ही है ये शाल भन्जी का को कैसे दिखाया गया है शाल भन्जी का को शाल का पेड ये टहमी पकड़े हुए दिखाया गया है अब अगेन जब हम इसको देखते हैं पहली बार तो हमें लगता है कि ये भी सजावट के लिए है बट आक्च्वल में शालब भंजिका फर्टिलिटी का सिंबल है शालब भंजिका भी महा माया को सिंबोलाइस करती है क्योंकि कहते हैं कि महा माया जो थी उन्होंने गौतम बुद्ध को स्टैंडिंग पोजिशन मे जन्द दिया था तो शालब भंजिका को फर्टिलिटी का सिंबल माना जाता है और शालब भंजिका को बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर में इस तरह से दिखाया भी जाता है काफी बार शालब भंजिका को अन्कलाड भी दिखाया जाता है यही है इंडिया का सजिस्टिव थोड़ा सा अगर हम आगे बढ़ें तो हमें यहाँ पर सांची के स्तुप पर इस तरह का लोटस भी देखने को मिलेगा गौतम बुद के जन्म को लोटस से भी सिंबोलाईज किया जाता है क्योंकि लोटस कीचड में खिलता है लेकिन खुद एकडम स्वच रहता है ऐसी कहते हैं कि यह जो पूरा संसार था यह कैसा था यह कीचड रूपी संसार था और इसमें गौतम बुद का जन्म है वो एक कमल लोटस के फूल के समान था तो इसलिए आपको जगर जगर जहां भी बुद्धिस्ट आर्ट आग की टेक्चर दिखेगा वहां बहुत सारा लोटस फ्लार जो है वो दिखता है इसी तरह से सांची के स्टुप पर आपको ऐसे होर्स भी नजर आएगा होर्स जो है वो गौतम बुद्ध की लाइफ के एक important event महा भिनिश क्रमन जो है उसका symbol है जब गौतम बुद्ध में ग्रहत याग किया था यानि कि घर को छोड़ दिया था और उसके बाद वो अपने enlightenment के रस्ते पर निकल पड़े थे इसी तरह से जैसे हमने छत्रावली प्री रतन देखा वैसे यहाँ पर भी यह वैसे तो यह तूट गया है लेकिन यह ऐसे करके ट्राइडेंट है और यह भी तीन रतन बुद्ध, धम्व, संग को दर्शाता है कुछ और symbolic art के examples, जैसे यहाँ एक खास बात है, सांची का जो स्टुप है, उसमें कहीं पर भी तोरण पर गौतम बुद्ध की आपको प्रतिमा नजर नहीं आईगी गौतम बुद्ध की carving आपको नजर नहीं आईगी, कहीं पर भी नहीं हर जगा गौतम बुद्ध को किसी ना किसी symbol से दिखाये गया है जैसे यहाँ देखिए, यहाँ पर हम people का पेड़ देख सकते हैं, उसके आगे एक seat देख सकते हैं, जो की एकड़म empty है लेकिन सब यहाँ हाँ जोड़ कर खड़े हैं यह empty throne जो है, और people का पेड़, यह गौतम बुद्ध को symbolize कर रहा है पीपल के पेड़ के नीचे बैट कर ही, गौतम बुद्ध को निर्वान मिला था, he got enlightened इसी तरह से यहाँ पर अगर आप देखोगे, तो यहाँ पर deer पार्क दिखाया गया है बहुत सारे deer आप देखोगे, यहाँ पर बहुत सारे लोग है, अगेन वो हाथ जोड़ कर खड़े हैं, लेकिन सामने क्या है, चक्र गौतम बुद्ध ने अपना पहला प्रवचन डियर पार्क भी दिया था सारनाथ में और उनकी जो टीचिंग्स हैं, उनको यहाँ पर धर्म चक्र से दिखाया जाता है, मतलब इस प्रकार के चक्र से सिंबोलाईज किया जाता है यहाँ भी आप हाट जोड़ कर खड़े देख रहे हैं लोगों को, लेकिन यहाँ गौतम बुद्ध की पुचर नहीं है यहाँ पर स्तुप है, जो की उनकी मृत्यू का सिंबल है तो वो निर्वान हो, चाहे उनका पहला सर्बन हो, उनकी मृत्यू हो, उनका जन्म हो, उनका घर को त्यागना हो इन सभी को सिंबल से दिखाया जा रहा है तोरन के उपर तो जो folk motives हैं, symbolic art हैं, वो suggestive nature के हैं वो कुछ न कुछ suggest करते हैं, वो कुछ न कुछ कहानी के पहलू को, हिस्से को दिखाते हैं तोरन के उपर सिर्फ यही नहीं, गौतम बुद्ध से जुड़ी हुई बुद्दिजम में जो जातक कथाई हैं, उन्हें भी दिखाया गया है आपको यहाँ पर जातक टेल्स भी देखने को मिलेंगे तो यह था हमारा सांची, सांची का स्थो, जिसको बनाने की शुरुवात तो अशोक ने की थी लेकिन बाद में जो लेटर एडिशन्स हम देख सकते हैं, यह शुंगा और सात्वाहंस के समय के हैं अब खोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और पोस्ट मौरियन पीरिड की तरफ चलते हैं जैसे आप क्लियरली देखी सकते हैं कि अशोक ने शुरुवात की लेकिन मोस्टी मेजर काम जो सांची के स्थोप पर हुआ है वो पोस्ट मौरियन पीरिड में ही हुआ है सांची के अलावा there are some other examples also जैसे अगर हम मध्यप्रदेश जाते हैं तो मध्यप्रदेश में बरहुत जो है वहाँ पर आपको एक स्थुप दिखेगा बरहुत का स्थुप शुंगा पीरिड से जुड़ा हुआ है फिलहाल इस तुप की ये हालत है इसके उपर भी आप घास वगिरा उखते हो देखोगे लेकिन आप क्या देख सकते हैं आप इसमें सिर्फ मेड़ी देख सकते हैं उपर का अंड गायब है ये आप देख पा रहे होंगे कि ये वेदिका रही होगी जिसके उपर के जो फिलर्व हैं वो अब मौजूद नहीं है ये एक बहुती पुरानी पिच्चर है जिसमें इस तुप के कुछ अवशेश नजर आ रहा है तो Archaeological Survey of India ने इस तुप के बचे हुए अवशेश जो थे उनको यहां से उठाकर पास के ही म्यूजियम में रख दिया तो अब यह जो आप यहां पर अवशेश देख सकते हैं यह म्यूजियम में है मध्यप्रदेश में और वहां पर हम बरहुत के स्थुप के कुछ elements को study कर सकते हैं तो बरहुत के स्थुप में भी again जैसे आप यह जो देख रहे हैं यह क्या है? देखने से समझ आएगा यह तोरन नहीं है यह वेदिका है वेदिका के उपर आपको lotus दिख रहे होंगे हर तरफ lotus lotus जैसे मैंने आपको बताया गौतम बुद की जन्म का सिंबल है यहां पर फिर से आप शालभनजिका को देख सकते हैं जो पेड की टहनी पकड़े हुए दिखाई गई है यह भी बरहुत के ही स्थुप का एक पानल है वेदिका का हिस्सा है यह यहां पर भी आप शालभनजिका को पेड की टहनी पकड़े देख सकते हैं जो की महा माया यानी गौतम बुद की माता को दर्शाती है शुंगास के समय में mostly इस प्रकार की जो male figures होते थे उनमें एक चीज अलग देखी गई कि उनके सर पर इस प्रकार की जो पगड़ी दिखाये जा रहे थी उसमें हमें सामने एक not नजर आती है बरहुत के स्टुप पर भी again हम यहां जातक पेल्स देख सकते हैं मैं आपको कुछ और एक्जाम्पल्स दिखाती है बरहुत के ही स्टुप के जैसे यहां यहां आप again महा मायास ड्रीम देख सकते हैं जिसमें महा माया सोती हुई दिखाई गई है और यहां पर हाथी है कोई एकदम से देखे जिसे बुद्धिजम का पूरा प्रोड़ी नॉलेज नहीं है या फिर गातम बुद्ध के जन की कहानी जो नहीं जानता वो इसे decorative piece के रूप में देखेगा लेकिन हम जानते हैं कि इन सभी carvings का अपना meaning है चारो तरफ आप यहां lotus flowers भी देख सकते हैं ऐसे ही यहां पर रूरू जातक गउतम बुद्ध से जुड़ी हुई जातक वेल्स व्योंकि उनकी previous births के बारे में बताती हैं तो यहां हम रूरू जातक देख सकते हैं इसी तरह से सांची के स्थुप में आपको छद्धन्त जातक, वेसांत्र जातक इस तरह की जातक tales दिखेंगी बरहुद से होते हुए अब हम खोड़ा south की तरफ चलते हैं और अब हम अमरावती के कुछ स्थुप देखेंगे फिलाल जो आप map में देख सकते हैं यहां पर आप क्या देख पा रहे हैं important buddhist sites देख पा रहे हैं आप यहां पर इनमें भत्ती प्रोलू, अमरावती और नागर्जुन कोंडा यह कुछ important sites हैं जगया पेप भी है हम इनमें से कुछ विजट करेंगे और स्थुप जो है उन्हें study करेंगे तो सबसे पहले अमरावती ही चलते हैं अमरावती में स्थुप है, गुद्ध स्थुप है और उसकी हालत कुछ ऐसी है आप देख सकते हैं सांची के वगादेक तो काफी बड़ा स्थुप है यह लेकिन यहां हमें मेडी दिख रही है अंड जो है वो पूरे अंडे आकार में हमें नजर में आ रहा वेदिका भी गायब है, उसके कुछ अवशेश ही रहे गए है उपर वाला जो यह फर्स्ट फ्लोर का वेदिका है, इसके भी छोटे-छोटे टुकडे ही अब मौजूद है तो जैसे मैंने आपको पहली भी कहा था भारत में स्टुप तो कहीं है, लेकिन सांची का जो स्टुप है, वो सबसे अच्छी कंडिशन में है, आज के समय में अमरावती के स्टुप के ऐसी हालत क्यों हुए? अमरावती का जो स्टुप है, वो महाचैत्य भी कहलाता है चाइत्य शब्द का मतलब होता है worship place तो बुद्धिस्ट आके स्टुप की worship करते थे तो आप यहाँ पर महाचाइत्य के रूप में सांची के इस स्टुप को देखेंगे पर इसकी ऐसी हालत किस ने कर दी अच्छल में हम देखते हैं कि यह जो अमरावती वाला region है यह वाला हिस्सा जो है यहाँ पर कुतुब शाही डाइनस्टी रूल करती थी गोलकुंडा गोलकुंडा kingdom कुतुब शाही डाइनस्टी तो कुतुब शाही डाइनस्टी के राजाओं को लगा कि यह mound क्या है हम medieval period की बात कर रहे है यह किस तरह का mound है क्या इस mound के नीचे कोई खजाना तो नहीं क्योंकि medieval period में बुद्धिजम जो philosophy थी वो बहुत अब तक भारत में गायब सी हो गई थी Buddhist philosophy में आपको lack of patronization नजर आएगा इसी वज़े से medieval period में Buddhist architecture भी as such कुछ देखने को ज्यादा मिलता नहीं है early medieval period में तो फिर भी है late medieval period में you will not find Buddhist architecture तो क्यों है किस लिए है वो समझ नहीं आ रहा था उपर से इसके उपर घां सूप चुकी थी तो उन्हें लगा कि शायर इसके अंदर कोई खजाना है तो उन्होंने इस स्टुप को खोलना स्टार्ट कर दिया कुछ मिला नहीं तो इसको वापस as it is बनाने की कोशिश की लेकिन ये original जैसा असल में जैसा बनाय गया था वैसे तो नहीं बन पाया फिर Britishers आ गए अंग्रेजों ने यहाँ पर जब सांची के स्टुप की तरह इस पर ये वेदिका वगेरा देखी और इसके उपर बहुत खुबसूरत कार्विंग्स देखी तो उन्हें लगा कि इन चीजों को तो हमारे देश में होना चाहिए तो वो इस अमरावती स्टुप में वेदिका तोरन जो भी चीज़ें थी उनको उखाड कर शिप में लाद कर अपने देश ले गए और अपने गार्डन्स को उससे सजाया इसलिए अमरावती के स्टुप की आज ये हालत है को यही कहानी यही घटना सांची के स्टुप के साथ भी घट सकती थी पर ऐसा हुआ नहीं क्यूंकि सांची का जो स्टुप है वो मध्यप्रदेश में था और वहां की रानी थी बेगम शाहँ जाहना जिनों ने कहा कि देखे मैं इस स्ट्रक्चर की इंपोर्टन्स तो नहीं जानती लेकिन क्यूंकि ये मेरे राज्य में है तो मैं इसे टच नहीं करने दूँगी अगर आपको ये इतना ही खुबसूरत लगता है तो ये जिस भी हालत में है उसी हालत में उसको स्टडी कीजे लेकिन इसका कोई भी हिस्सा मैं उठाने नहीं दूँगी ले जाने नहीं दूँगी और इसी कारण से मध्यप्रतेश का जो स्टुप है सांची का जो स्टुप है वो बचा रहा चलिए कोई बात नहीं अमरावती का जो ये स्टुप है ये सात्वहंस के समय में हमें दिखता है जैसे सांची के स्टुप में जब तोरन एड हो रहे थे उसी समय में सात्वहंस के समय में अमरावती में ये स्टुप बन रहा था इस स्टुप की खास बात क्या है इस स्टुप में भी आपको सांची के तोरन की तरह बहुत सारा नारेटिव आट दिखेगा यहाँ पर हम एक्जाम्पल देख सकते हैं लेकिन इस नारेटिव आट में कुछ जगहों पर आपको गौतम भुद की स्कल्प्चर भी नज़र आएंगे जैसे अगर आप ठोड़ा सा यहाँ पर देखेंगे मतलब आई होप यहाँ आप देख पाएं यहाँ पर स्टुप बना हुआ है मेरे ठीक पीछे और यहाँ आपको गौतम भुद की कार्विंग नज़र आएगी अमरावती के स्टुप में मार्बल का भी काफी इस्तमाल किया गया था अमरावती के स्टुप में भी आपको खूब सारा नारेटिव आर्ट देखने को मिलता है अमरावती का जो स्टुप है उसकी हालत तो आज खराब है लेकिन बहुत सारे यहाँ पर आर्ट हिस्टोरियन्स ने थोड़ा सा पुश किया आर्केलोजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को और कहा कि आप क्यों ना यहाँ पर जो किताबों में स्टुप का डिस्क्रिप्शन मिलता है उसके बेस पर एटलीस इसका मॉडल बनाओ और अमरावती स्टुप के साइड में रखो ताकि लोगों को पता चले कि असल में यह स्टुप कैसा दिखता था तो अमरावती का स्टुप असल में ऐसा दिखता था यह सिर्फ एक रप्लिका है, मॉडल है लेकिन आज इसकी हालत कुछ ऐसी है अमरावती के स्टुप में भी आपको नारेटिव आर्ट खूब भर-भर के मिलेगा जैसे आप यहाँ देखेंगे तो यह पूरा का पूरा जो पैनल है यह गौतम बुद के जन्म को ही दिखाता है जिसमें आप यहाँ पर फिर से देख पा रहे होंगे शालब अंजिका को यहाँ पर आप राजा को देख सकते हैं यहाँ पर आप महा माया को सोते देख सकते हैं इसी तरह से ये carving देखें, यहाँ पर सुब बनाये हैं लेकिन यहाँ नीचे गौतम बुद की carving भी हमें नजर आती है अमरावती, अमरावती से कुछ दूर चरके हम यहाँ पर नागरजुन कोंडा पहुचते हैं जिसमें बहुत सारे बुद्धिस philosophers आया करते थे नागरजुन कोंडा में हमें इस तरह से गौतम बुद का ये एक standing sculpture मिलता है लेकिन मेरा आज का topic बुद्धिस sculptures नहीं है, स्टुप हैं तो स्टुप पर आप ध्यान दीजिए नागरजुन कोंडा में जब हम जाते हैं तो हमें इस तरह के छोटे-छोटे बहुत सारे structural स्टुप देखने को मिलते हैं जो बहुत जादा अच्छी हालत में नहीं है जैसे यहाँ पर भी आप स्टुप देखिए स्टुप का सिर्फ मेड़ी पार्ट है उसके उपर अंड है ही नहीं और जैसे मैंने आपको बताया था कुछ ही स्टुप एसे हैं जिनके नीचे पॉट्स हैं अदर्वाइस बहुत सारे स्टुप एसे भी थे जिने इस तरह के auspicious symbols के उपर बनाये गया जैसे यहां पर आप स्वस्तिक देख सकते हो नागरजुन कोंडा में जब हम जाते हैं और आंदरप्रदेश वाली रीजिन में जब हम जाते हैं तो वहां पर हमें सिर्फ स्टुप भी नहीं मिलते जिने construct किया गया है बलकि हमें यहां पर कुछ rocket स्टुप भी देखने को मिलते हैं जिनके नीचे ना तो किसी प्रकार का कोई symbol है और ना ही pot है तो यहां कुछ rocket स्टुप के उधारन भी आप देख सकते हो यही नहीं बलकि हमने जब हमारे cave architecture को पढ़ा था तब हमने कारले, कनहेरी, इन सभी caves में cave के अंदर बिलकुल पीछे यहां पर बहुत से स्टुप देखे थे वो सभी स्टुप भी रॉक कट स्टुप का ही उधारन है जिनके नीचे कुछ भी नहीं पाया गया जिने सिर्फ यहां पर symbol के रूप में गौतम गुद की मृत्यू के सिंबल के रूप में यानि की महा परिनिर्वान के रूप में बनाया गया है और जिनकी worship होती आई है तो यह था स्टुप आर्किटेक्चर जिसमें हमने यहां पर अलग-अलग elements देखे और यही नहीं हमने यहां पर स्टुप आर्किटेक्चर के ऊपर जिस प्रकार के folk motives हैं उनके मतलब को, meaning को भी समझा स्टुप अपने आप में symbol है ही गौतम गुद की मृत्यू का, महा परिनिर्वान का लेकिन स्टुप के ऊपर जो carvings हैं वो भी यहां पर बहुत सारी कहानिया, tales और Buddhist ideals और principles को दर्शाती हैं तो इस तरह से स्टुप का हमारा यह चोट असा topic, topic complete होता है और यहां पर हम हमारे सारे प्रश्णों के जवाब हासल कर चुके हैं स्टुप क्या है? Burial Mount इसे क्यों बनाया गया? प्रश्णों के अशोक को हमने देखा शुंगा डाइनस्टी, सात्वहन्स इन सब के द्वारा यह स्टुप बनाई गए हैं यह जो स्टुप हैं यह original form से अपने इस form तक कैसे पहुँचे, उसे भी हमने समझा और इनके उपर जो stories इस मौजूद है, वो कैसे बुद्धिस्ट चीचिंग्स को दर्शाती हैं मोटिफ्स जो है, वो बुद्धिस्ट आइडियल्स और सिंबोलिजम को दर्शाते हैं सजिस्टिव आर्ट का कैसे यह उधारन है उसको भी हमने समझा सजिस्टिव आर्ट और realistic art में फरक होता है realistic art मतलब जो idea है उसको as it is अपने art में दिखा लेना suggestive art में हम idea जो हमारा original idea होता है उसको यहां हम खोड़ा सा hidden रखते हैं जैसे कि शालब हंजिका उसके पीछे का idea वो decorative piece लगता है लेकिन उसके पीछे का idea क्या है it is symbol of fertility इसी के साथ हमारा यह topic भी complete होता है जाते जाते एक बार फिर से unacademy civil service championship 17 December को हो रही है सुभे 11 बज़े जरूर जरूर enroll कीजे आप यहां पर pre enroll कीजे referral code ARTI1702 आप यूज़ कर सकते हैं और बहतरीन questions के इस set से आपको revision मतलब practice तो होगी ही बट आपको यह भी बता चलेगा कि कौन से areas को आपको थोड़ा और revise करना जरूरी है पर इसी test में अगर आपने बहतर perform किया तो आपको कुछ exciting prizes भी साथ में मिल रहे हैं तो दोनों तरफ से फाइदा ही है test में participate जरूर करें stay tuned thank you so much